Subject combination LT grade में वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट यहीं से बाहर हो जाते हैं सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन से ही। तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बहुत जरूरी है LT Grade में। तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन हिंदी की यदि हम बात करें तो हिंदी आपने जो ग्रेजुएशन किया है उसमें हिंदी होना चाहिए, हिंदी ग्रेजुएशन में होनी चाहिए। उसके बाद आपका इंटरमीडिएट हो, यानी कि इलेवन ट्वेल्थ में आपने संस्कृत पढ़ा हो या फिर ग्रेजुएशन में आपको दो साल संस्कृत पढ़ा हुआ होना चाहिए। इन दोनों में संस्कृत किसी में भी हो तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है। अगर आपके पास संस्कृत नहीं है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो आपके पास संस्कृत होगी तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। दो साल पढ़ा हुआ होना चाहिए। वहीं इंग्लिश की यदि हम बात करें तो इंग्लिश में आपके पास इंग्लिश लिटरेचर होना चाहिए। इंग्लिश लिटरेचर आपको तीन साल है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। वहीं मैथ्स की यदि हम बात करें तो मैथ्स में भी आपके पास क्या होना चाहिए, मैथ्स आपके ग्रेजुएशन में होनी चाहिए तीनों साल, तो आप मैथ्स के लिए भी एलिजिबल है। क्लियर है। अब साइंस की यदि हम बात करें तो साइंस के लिए कौन एलिजिबल है, तो साइंस में आपके पास फिजिक्स हो या फिर केमिस्ट्री हो, फिजिक्स और केमिस्ट्री हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। अब ये दो साल होना चाहिए, टू इयर्स हैं तो आप साइंस के लिए एलिजिबल। अब थर्ड ईयर मान लो फाइनल ईयर में बायोलॉजी पढ़ लिया आपने, मैथ्स बायोलॉजी मैथ्स पढ़ लिया तो कोई बात नहीं, आपने दो साल का क्राइटेरिया होना चाहिए, दो साल आपने फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ी हुई होनी चाहिए तो आप साइंस के लिए एलिजिबल हैं। क्लियर है। दो साल ध्यान रखना, या तो लास्ट के दो साल है या पहले दो साल, तो दो साल आपके पास होनी चाहिए तो आप इसके लिए एलिजिबल है। अब बायोलॉजी की हम बात करें तो बायोलॉजी में आपके पास जूलॉजी या और बोटनी, जूलॉजी और बॉटनी पढ़ा हुआ होना चाहिए, ये भी दो साल कम से कम तो पढ़ा हुआ होना ही चाहिए, तो आप इसके लिए भी एलिजिबल हैं बायो के लिए। क्लियर। अब इसके बाद सोशल साइंस, सोशल साइंस में चार सब्जेक्ट है आपके पास, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी और economics. History, polity, geography, economics, इन चारों में से आपके पास कोई भी दो सब्जेक्ट होना चाहिए, आपने दो सब्जेक्ट पढ़ा हुआ होना चाहिए तो आप सोशल स्टडीज के लिए एलिजिबल हैं, आप सोशल स्टडीज का फॉर्म फिल कर पाएंगे। वहीं आर्ट की हम बात करें तो आपके पास फाइन आर्ट, आर्ट होना चाहिए तो आप उसके लिए एलिजिबल है। तो ये आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है LT Grade में। अब इसी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे आप फॉर्म को फिल कर पाएंगे और होप्स हो कि बहुत ही इजीली आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पता चल गया होगा। और सोशल स्टडीज में तो कुछ ऐसा भी है कि दो सब्जेक्ट, अगर मान लो आपने एक को रखा मेन, एक से पेपर दिया, दूसरा आप चूज करके पेपर देना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो, ये भी आपके पास ऑप्शन रहता है, ठीक है। जैसे हिस्ट्री पॉलिटी हमने पढ़ी है, आप पेपर एक हमने रखा और दूसरा मैं जो पेपर जो देना चाहता हूँ हिस्ट्री और ज्योग्राफी का पेपर देना चाहता हूँ चाहता हूँ तो आप ये भी कर सकते हैं। ये आपके लिए थोड़ा हम ये कहें कि छूट रहता है यहाँ पे, तो ये आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है। तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, देखो मैक्सिमम स्टूडेंट्स यही इन्हीं सब्जेक्ट से आते हैं, तो इसके बारे में हमने डिस्कस किया। सो गाइज, आप सभी अपने स्टडी को बेहतर बनाने के लिए Next FAME चैनल को जरूर ज्वाइन करें, क्योंकि हमने कंप्लीट जो प्रिपरेशन कराई थी LT Grade को लेकर ही प्रिपरेशन कराई थी जनरल स्टडीज की। अब दोबारा से स्पेशल बैचेस फर्स्ट सितंबर से स्टार्ट करेंगे आपके लिए, क्योंकि अक्टूबर में हमें चांसेस है कि वैकेंसी LT Grade को ही देखने को मिल जाए और LT Grade की वैकेंसी आएगी तो मान के चलो भाई पढ़ाई जो कर रहे कैंडिडेट कट ऑफ भी ऊपर जाएगी इस बार। सो गाइज, आप सभी बने रहिए और Next FAME चैनल को सब्सक्राइब किए कीजिए और LT Grade की तैयारी करिए। All the best, thank you very much.